आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है पिछली वीडियो में हमने प्रायोगिक प्राइक्ता के बारे में समझा आज हम प्राइक्ता के सैध्धानतिक द्रिष्टि कोण को समझेंगे जोसफ अपने मित्र वैभव के घर जा रहा है जिस सडक पर वह चल रहा है आगे चल कर वह दो सडकों में बढ़ जाती है जोसफ सही रास्ता चुनने के लिए साइन बोर्ड ढूनता है जोसफ का सडक पर चलना एक प्रायोग यानि की ट्रायल है क्या अब आप यहां आउटकम बता सकते हैं? हम कह सकते हैं कि दोनों सडक जो जोसफ के सामने है इस इवेंट के लिए दो आउटकम्स होंगी हमारे बाई और की सडक को हम एक्स और दाई और की सडक को वाई से दर्शाते हैं क्योंकि जोसफ को कोई साइन बोर्ड नहीं मिलता जो उसकी मदद कर सके तो हम कह सकते हैं कि दोनों रस्तों के सही होने की पचास-पचास प्रतिशत संभावना है हमने ऐसी प्रागुक्ती यानि प्रेडिक्शन क्यों की? क्योंकि अभी हमें नहीं पता कि दोनों में से सही रास्ता कौन सा है अतह हम किसी भी रास्ते के साथ पक्षपात नहीं कर सकते इसलिए दोनों रास्तों के सही होने की संभावना को पचास-पचास प्रतिशत माना गया है आप देख सकते हैं कि हर बार की तरह इस बार भी हम संभावना ही कर रहे हैं और जब हम संभावना की बात कर रहे हैं तो हमें समझना होगा कि हम प्राइक्ता यानि की probability की बात कर रहे हैं जिसे हम P से दर्शाते हैं हम देख सकते हैं कि यहां हमारे पास सही रास्ता चुनने के लिए कोई पूर्व आंकड़े नहीं है, जिस कारण यहां प्रायोगिक प्रायक्ता का प्रयोग नहीं किया जा सकता, ऐसी स्थितियों में हम सैध्धान्तिक प्रायक्ता की मदद लेते हैं, जिसे theoretical या classical probability भी कहते है जिसका संख्यात्मक रूप में मान ग्याद करने के लिए, हम इस सूत्र का प्रयोग करते हैं जोसफ की स्थिती में हमारे पास कुल दो आउटकम्स हैं, यदि जोसफ सडक X को चुनता है, तो अनुकूल परिणाम यानि की favorable outcome की संख्या एक होगी इसी प्रकार सडक Y को चुनने पर भी अनुकूल परिणाम यानि की favorable outcome की संख्या एक होगी सैध्धान्तिक प्राइक्ता के सूत्र से दोनों सडकों को चुनने की प्राइक्ता एक बटा दो मिलती है यहां दोनों सडकों के लिए प्राइक्ता या संभावनाई समान हैं इसलिए हम इन्हें संप्राइक परिणाम यानि की equally likely outcomes कहते हैं यदि हमारे पास यहां दो के स्थान पर तीन सडके होती तो क्या आप इनके लिए प्राइक्ता बता सकते हैं? तीन सडके होने पर संभव परिणामों की कुल संख्या तीन हो जाती हैं और पहले की भाती प्रत्येक सडक के लिए अनुकूल परिणाम की संख्या एक होगी अतह तीनों सडकों के लिए प्रत्येक के सही होने की प्राइक्ता एक बटा तीन होगी क्योंकि इस बार भी तीनों सड़कों के लिए प्राइकता समान है इसलिए हम इन्हें भी equally likely outcome कह सकते हैं क्या आप किसी ऐसी स्थिती के बारे में सोच सकते हैं जिसमें परिणाम संप्राइक यानि की equally likely न हो? नहीं, कोई बात नहीं, मिलकर सोचते हैं मान लेते हैं जोसफ के इस बस्ते में साथ गेंध हैं जिन में चार लाल, दो नीली और एक काली है अगर जोसफ को बस्ते के अंदर देखे बिना एक गेंध निकालनी हो तो क्या आप बता सकते हैं इसके क्या परिणाम होंगे? क्या तीनों तरह की गेंदों के लिए परिणाम संप्राइक equally likely होंगे लाल गेंदों की संख्या सबसे ज्यादा होने के कारण इसके निकलने की संभावना सबसे अधिक है इसी तरह नीली गेंद के निकलने की संभावना लाल गेंद से कम तथा काली गेंद से ज्यादा होगी और काली गेंद की संभावना सबसे कम होगी आप देख सकते हैं कि यहां तीनों गेंदों के निकलने की संभावना असमान है इसलिए ये परिणाम संप्राइक नहीं होंगे चलिए एक और महत्वपून बात को समझे अगर दो रस्तों की स्थिती में प्राइकताओं को जोड़ें तो हमें एक मिलता है इसी प्रकार आप देख सकते हैं कि तीन रास्तों और गेंदों की स्थिती में भी प्राइकताओं को जोड़ने पर एक मिलता है अतह हम कह सकते हैं कि किसी घटना की सभी प्राइकताओं को जोड़ने पर सदैव एक मिलता है पर ऐसा कैसे मुमकिन है? आईए देखते हैं अगर हमारे पास सिर्फ एक सडक है, तब हमारे पास कोई और विकल्प नहीं है इसलिए उस रास्ते पर चलने की संभावना 100% या कह सकते हैं कि प्राइक्ता एक है इसलिए कह सकते हैं कि यह घटना, इवेंट एक निश्चत घटना यानि की श्योर इवेंट है आगे बढ़ने पर जब सडक एक से ज्यादा सडकों में बढ़ गई तो प्राइक्ता भी उसके हिसाब से बढ़ जाती है इसलिए इन बटी हुई प्राइक्ताओं को जोड़ने पर हमेशा एक मिलता है चलिए वापस से अपनी पहली स्थिती पर आ जाते हैं जोसफ अभी सही रास्ता चुन ही रहा था कि तब तक वहाँ उसका एक मित्र महसीन आ जाता है जो उसे बताता है सडक वाई सही रास्ता है ऐसे में आप प्राइक्ता बदल कर सडक एक्स के लिए शून्या और सडक वाई की 100 प्रतीशत हो जाती है क्योंकि अब हमें पता है कि सही रास्ता कौन सा है इसलिए सडक वाई पर चलना एक निश्चित घटना यानि की Sure Event है अतह वह घटना जिसका घटित होना निश्चित हो निश्चित घटना कहते हैं इसकी प्राइक्ता एक होती है इसके विप्रीत वह घटना जिसका घटित होना असंभव होता है कि प्राइक्ता हमेशा ही शून्ने होती है ऐसी घटना को अनिश्चित घटना यानि की impossible event कहते हैं जैसे कि यहां सही रास्ता मालूम होने के बाद जो सव सडक X पर नहीं जाएगा इसलिए यहां एक impossible event है इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि किसी घटना की अधिक्तम सीमा एक तथा निउन्नतम सीमा शून्ने होगी अब चूंकी जो सव को पता है कि उसे सडक Y पर जाना है इसका मतलब है कि वहां अब सडक X पर नहीं जाएगा ऐसे में सडक Y पर चलना घटना तथा सडक X पर चलना एक पूरग घटना यानि की complimentary event होगी जिसे हम E बार से दर्शाते हैं क्या बता सकते हैं किसी complimentary event की प्राइक्ता कैसे ग्याद कर सकते हैं हमें पता है कि कुल प्राइक्ता एक होती है जिसमें से अगर हम घटित हुई या हुने वाली घटना की प्राइक्ता को घटा दें तो हमें complimentary event की प्राइक्ता मिल जाती है अगर हम इस थिती को पुनह देखें जहां सडक X को चुनने की प्राइक्ता एक बटा दो है तो हम सड़क वाय को चुनने की प्राइक्ता जो कॉम्प्लिमेंटरी इवेंट को इस प्रकार ग्यात कर सकते हैं। उमीद है कि अब आपको प्राइक्ता की अच्छी समझ हो गई होगी। आज हमने प्राइक्ता को सैध्धान्तिक द्रिष्टिकोन से देखते हुए किसी घटना के लिए सैध्धान्तिक प्राइक्ता ज्यात करना समप्राइक परिणाम। निश्चित घटना, अनिश्चित घटना, पूरग घटना, प्रायक्ता की सीमा, प्रायक्ताओं के योगनियम को समझा